हलो दोस्तों एंड वेलकम बैक टू अवर चैनल दोस्तों आप लोगों की काफी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आपको मैं वापस से एक शायरी अप्लिकेशन बनाना सिखाऊं ठीके तो ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ये जो प्रोजेक्ट प्रोवाइड कर रहा हूं आपको सिंपल इसे एडिट करना है और आप अपनी खुद की शायरी अप्लिकेशन बना सकते हो तो इस वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप मत करना और ये टुटोरियल जरूर देख लेना कि आपको प्रोजेक्ट डाउनलोड करने क उसे एडिट ये सेट अप कैसे करना है काफी इंट्रस्टिंग वीडियो होगी और आई होप आपको जरूर पसंद आईगी और हां बिल्कुल भी छोड़कर मत जाना इस वीडियो को यार सो अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है आपको तो इसको एक लाइक जरूर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना साथ में ये बैल का आइकन भी जरूर दबा देना और हां इस वीडियो पर मैं सिर्फ दस लाइक का टार्गेट रख रहा हूँ आप लोग हमारे लाइक का टार्गेट कंप्लीट करवाद होगे तो दोस्तों चलो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ तो नीचे डेस्क्रिप्शन में आपको इस प्रोजेक्ट का डाउनलोड लिंक मिल जाएगा ठीके शायरी स्टेटस 2020.ai ये फाइल आपको नीचे ड डाउनलोड कर लेना डाउनलोड करने के बाद आपको आना है इस वेबसाइट पर ये URL आप देख सकते हो app.thankable.com इस पर आने के बाद मैं आपको बिल्कुल शुरुआत से बता रहा हूँ तो इसलिए कह रहा था मैं आपसे की वीडियो स्किप मत करना ठीक है शुरुआत से बतारों देखते हुए चलना बिल्कुल लास्ट तक इस URL पर आने के बाद आप यहां पर देख रहे हो app के section में upload app AIA from my computer ठीक है आपको इस पर क्लिक करना है और जो फाइल आपने डाउनलोड करिए description में से वो यहां पर select करनी है और open करके उसे import कर लेना है आप यहां पर देख सकते हो मेरे पास already वो प्रोजेक्ट है इसलिए यहां पर यह message शो कर रहा है तो आप बिल्कुल same इसी तरीके से करें उसके बाद यहां पर मैं आपको open करके दिखाता हूँ इस project को ठीक है तो यह है हमारा project आप यहां पर देख सकते हो इसमें कितनी screen है आप चाहो तो यहां पर अपना logo लगा सकते हो वो कैसे दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ठीक है आपको एक छोटी सी चीज इस्तेवाल कर दी है वो है अपना दिमाग ठीक है वो कैसे आप यहां पर side में देख रहे हो properties में application name application name में आपको अपना application का नाम डाल ठीक है background image जो भी background में image लगाना चाहते हो आप जैसा कि आप देख रहे हो यह image लगी है इसी तरीके साब कोई सी भी image लगा सकते हो देख रहे हो आप यह change हो रही है ठीक है तिर यहां पर image का icon sorry फिर यहां पर app का icon आप देख रहे हो यह app icon है आइकन जो है यह वाला यह app icon है ठीक है इस screen का नाम और एक जिस ज़रूर ध्यान दे जिस screen पर है आप उसी screen की property आपको यहां दिखेगी ठीक है यह first screen है आपको इसमें कुछ भी नहीं छेड़ना उसके बाद यहां पर आप द तो हम सबसे पहले चलते हैं इस home वाली पर यहां पर आने के बाद आप देख सकते हो उपर application का नाम है साथ में उसका icon है आप click कर सकते हो उस पर और यहां पर आप property देख सकते हो उसकी image अगर आपको change कर दी है तो आप upload कर सकते हो अपनी कोई image और change कर सकते हो साथ में जो text है आप यह भी change कर सकते हो इस पर click करके उसकी property रेखनी है आपको और जो भी आपको लिखना है वो आप लिख कर इस white area में click कर सकते हो आप देख सकते हो इसी तरीके से किसी भी category का नाम edit कर सकते हो आप बस आपको सिंपल उसके click करना है और property में जाके वहाँ पर change कर देना है और white area में आप click करके preview देख सकते हो ठीक है तो यह हमारी second screen जो home screen थी वो भी आप easily edit कर सकते हो उसके बाद किसी एक category पर आ जाते हैं ठीक है first category ले ले लेते है attitude वाली इस एक category की तरह आप देख सकते हो सारी categories जो है हमारी वो इसी तरीके से design है मतलब आपको यह category समझ गए तो आप बाकी सारी भी अपने आप design कर सकते हो और इसमें करना क्या है मैं आपको बताता हूँ आप यहाँ पर उपर category का नाम देख रहे हो आप simple वो property में से edit कर सकते हो ठीक है simple edit करा उसके बाद अगर आप share, preview और next का जो button है उसमें कुछ changing करना चाते हो तो उस पर click कर सकते हो मैं इस पर पहले इसलिए आया हूँ क्योंकि यह बस छोटी सी चीज है आप एक बार में समझ जाओगे हो गया अब हमारा जो काम बच्टा है वो बच्टा है यहाँ पर आप यह देखो जो loading लिखा है ठीक है यह loading मतलब यह content है शायरी का यह आएगा कहां से यह है point हमारा तो आप एक चीज़ देखना जितनी भी यह category है उन सब में आपको यह air devil दिख रहा होगा जितनी भी हमारा पास categories है उन सब में आपको यह air devil दिख रहा होगा अब जितना भी हमारा data है वो air devil की तरफ से उठकर आएगा आपको कुछ नहीं करना आपको यह जो project मिलेगा उसके अंदर air devil अपने आप आएगा आपके पास बस आपको करना क्या है आपको air devil वाली इस website पर जाना है ठीक है और अपना एक account बना लेना है साथ में आपको मैंने यह जो आप base देख रहे हो शायरी status 2020 इसका URL आपको मैंने शेयर करा है नीचे description में आपको वहाँ पर जाकि क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस बनावा आ जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हो और आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ठंकेबल के अंदर जो हमार पास air devil है उसके अंदर यह जो table name है ठीक है यह वाला name और air devil वाली website पर यह जो tables के name है इनमें एक एक word similar होना चाहिए नहीं तो आपकी उस category का data आपकी application पर नहीं दिखेगा बात के लिए उसके बाद आपको अपना air devil connect करने के लिए सिर्फ दो चीज़ों की जरूरत है एक देख सकते हो प्रोपर्टी में यहाँ पर API की और base id अब यह दो चीज़े हमें कहां मिलेंगी हमें वापस जाना है air devil में और यह account का section आप देख रहे हो account ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आप अपनी API जनरेट कर सकते हो और इसे कोपी करके अपनी application में आकर इस वाली API की से remove कर सकते हो बस इतना करना है आपको उसके बाद यह जो base id आपको यह भी remove करनी है अब आपको यह कहां मिलेगी वापस चलते हैं air devil पर और यह जो option आप देख रहे हो help का आपको इस पर click करना है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो API documentation इस पर click करना है आपको उस पर click करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो the id of this base is ठीक है अब आप एक चीज़ का खयाल रखें कि आपको जो base मिला है जो url मिला है air devil का उसी पर जाकर आप जब help पर click करोगे तो उस particular base की एक base id है वो यह है आपको simple इसे copy करना है और यहाँ पर base id से remove करना है अभी जो API और base id है यह आपको बाकी other categories की screen में भी जाकर change करना है ठीक है आप application को edit करना सीख गए लोगो लगाना सीख गए ठीक है शायरी application में data कहां से आएगा उसके लिए क्या करना है आप वो सीख गए अब last बश्टा है कि आप अपनी application में advertisement कैसे लगाओगे क्योंकि वही तो एक source है जिससे आप earning करोगे अपनी application के through उसके लिए आपको कुछ स्क्रीन में आप देख सकते हैं आपर एक option मिल रहा होगा addmob का बस आपको simple अपनी यहाँ पर app id डालनी है और app id आप कैसे बना सकते हैं यह आपको पता होगा ठीक है हर स्क्रीन में आपको यह option दिख जाएगा वैसे मैंने in में addmob के initial add लगा रखे हैं आप चाहो तो banner add भी लगा सकते हो यह सब आपको पता होगा अगर आपको इसके उपर भी एक tutorial चाहिए कि banner add, initial add या फिर add unit क्या होती है तो आप नीचे description में comment करें मैं definitely इसके उपर भी एक video लाने की कोशिश करूँगा So I hope आपको यह video अच्छी लगी होगी और इस video को देखने के बाद आप अपनी खुद की एक शायरी application बना पाऊगे So इस video को जादा से जादा शेयर करना और like तो जरूर करना यार चैनल को subscribe कर लेना और साथ में यह bell का icon जरूर दबाना मैं मिलता हूँ आप से आगे SE किसी next और interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye